तो हेलो का आईज, वेलकुन तो मैं चैनल सूपर वर्स तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्वल लॉडीजी से रिलेटेट कई सारे अपडेट्स के बारे में तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं डेटपुल 3 मुवी को लेकर तो रिपोर्ट ऐसे निकल करा है कि एक्टर स्ट्राइक क्योंकि अब खत्म हो चुकी है तो आने वाले कुछ दिनों में डेटपुल 3 की शूटिंग स्टार्ट हो सकती तो गाइस अगर आपको ये मार्वल और डीसी की मुवी और सीरीज से रिलिटेड अपडेट्स की वीडियो देखना पसंद है उनके बार में जानना पसंद है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्स्क्राइब कर लीजे क्योंकि आप में से 99.4% लोग ऐसे हैं जो मेरी वीडियोस रेगुलर देखते तो हैं मगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे तो नेक्स अपडेट है वेनम 3 मुवी की रिलीस देट को लेकर लेकिन अब ये मुवी 8 November 2024 को रिलीज होगी तो नेक्स अपडेटर था Marvel's मुवी को लेकर So guys, Marvel's MCU की lowest rated movies में से एक बन चुकी है Rotten Tomatoes की तरफ से इस मुवी को 55% की rating मिली है नेक्स अपडेटर स्पाइडर मैन Beyond the Spiderverse मुवी को लेकर तो जैसा कि आपको बताई होगा कि ये movie next year रिलीज हो रही है और क्योंकि Hollywood में actors की strike चले थी इसी वज़े से इस movie के voice recording को बहुत दिन पहले रोप दिया गया था और अब क्योंकि strike खतम हो चुकी है तो अब जल्दी इस movie की voice recording दोबारा शुरू होगी नेक्स्ट अब डेट है Superman Legacy movie को लेकर तो मैंने आपको बहुत दिन पहले बताया था कि इस movie की shooting पहले January में start होने वाली थी और actors track की वज़े से इस movie की shooting को delay कर दिया गया था और उस वक्त shooting की कोई new date reveal नहीं होई थी पर अभी recently एक report निकल कराया है इसके according Superman Legacy movie की shooting next year March 2024 में start होगी